नए लोगों से मिलने में आपको डर लगता है, आपको उनसे इंश्योरेंस के बारे में पूछने में शर्म आती है, झिझक महसूस होती है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा यदि आप अपनी इस समस्या का समाधान चाहते हैं तो आप उस दिन को याद कीजिए जिस दिन आपने कभी गाड़ी चलाना सीखा होगा, साइकिल चलाना सीखा होगा, कार चलाना सीखा होगा। क्या आप एक दिन में सीख गए थे? नहीं ना। पहले दिन हो सकता है जब आप चलाने गए हों खूब काँपे हों, खूब डर लगा हो, और ये भी हो सकता हो आप गिर गए हों, आपको चोट लग गई हो। और ये भी नहीं है कि आपने एक या दो दिन में अपनी कार या गाड़ी चलाना सीख ली होगी, आपको कई दिनों का समय लगा होगा। और सीखते समय इतने दिनों के अंदर आप कई बार गिरे होंगे, कई बार आपका छोटा मोटा एक्सीडेंट हुआ होगा, उसके बाद आप चलाना सीखे होंगे। तो देखा जाए तो आपने डरते डरते बहुत ही आसानी से बाइक चलाना व कार चलाना सीख ली और आज आप इस कंडीशन में पहुंच गए होंगे कि आप अपने हाथों को छोड़ के भी अपनी बाइक या अपनी कार को चला सकते हैं। लेकिन जब आप सीख रहे थे तो उस समय आप ऐसा नहीं कर सकते थे, आपको उस समय बहुत डर लगता था। तो इसी तरह से यदि आप इंश्योरेंस फील्ड में काम करना चाहते हैं, आप नए लोगों से मिलना चाहते हैं, उनसे इंश्योरेंस के बारे में बात करना चाहते हैं और यदि आज आपको डर लगता है तो उस डर को लगने दीजिए। आप अपने घर से बाहर निकलिए, लोगों से मिलिए, थोड़े दिन आपको डर लगेगा, आप उस डर के साथ जाइए। और जब आप अपने डर के साथ लोगों से जा कर के मिलोगे, उन्हें इंश्योरेंस के बारे में अवेयर करोगे, उनके साथ बातें करोगे, तो देखते ही देखते आपके अंदर का जो डर है धीरे-धीरे कम होने लग जाएगा। और जब आप कंटिन्यू काम करते रहेंगे, लोगों से मिलते रहेंगे, तो एक दिन वो भी आएगा कि आपका जो डर है पूरी तरह गायब हो जाएगा। और उसके बाद यदि आपको कोई व्यक्ति कहेगा भी कि आपको नए लोगों से मिलने में डर नहीं लगता, झिझक महसूस नहीं होती, तो आप उस व्यक्ति से यही कहोगे कि नहीं यार, मुझे तो कोई डर नहीं लगता। लेकिन ये दिन आपके जीवन में आए, इसके लिए आज आपको अपने इस डर के साथ ही मार्केट में निकलना होगा। आपको अपने इस डर के साथ ही लोगों के पास जाना होगा, उन्हें इंश्योरेंस के लिए अवेयर करना होगा। और यदि आप ऐसा आज नहीं करोगे तो आपका जो ये डर है कभी ख़त्म नहीं होगा। लेकिन यदि आप अपने घर से बाहर निकलते हो, इस डर के साथ निकलते हो, तो देखते ही देखते जब आप लोगों से मिलोगे तो आपका जो डर है धीरे धीरे कम हो जाएगा और कुछ दिनों बाद गायब हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि मैं आपको जो समझाना चाहता था आप बहुत अच्छे से समझ चुके होंगे। तो यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो या आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकॉन पर भी क्लिक कर दें ताकि भविष्य में जो भी हम नई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।